आज हम सिखेंगे सनलगन आकरितियों का परिमाप परिमाप यानि पेरिमिटर यह शब्द पैरी और मेट्रॉन से बना है पेरी का अर्थ चारो तरफ और मेट्रॉन का अर्थ मापन है इस तरह से किसी बन्द आकरिती की परिसीमा यानि पाउंडरी की कुल लंबाई को उसका परिमाप कहते हैं जैसे इस आकरिती को देखिए इसकी परिसीमा की कुल लंबाई AB, BC, CD, DA के योग से प्राप्त की जा सकती है यह योग इस आकरिती का परिमाप कहलाएगा चलिए आज वर्ग और आयतों से बनी सनलगन आकरितियों का परिमाप ग्याद करना सीखे एक कागस लीजिए इस पर 5 सेंटिमीटर भुजा वाला एक वर्ग PQRS खीच लीजिए क्या आप बता सकते हैं इसका परिमाप क्या होगा सोचिए सोचिए बिल्कुल सही इसका परिमाप ग्याद करने के लिए हमें इसके चारो भुजाओं की लंबाईयों का योग करना होगा लेकिन वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती है इसलिए वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणा भुजा की लंबाईयों है यदि आपको किसी वर्ग के भुजा की लंबाईयों पता हो तो इस सूत्र के प्रयोग से आप उस वर्ग का परिमाप क्यात कर सकते हैं इस तरह से वर्ग PQRS का परिमाप होगा 4,5 cm बराबर 20 cm अब आप कागस पर 3 cm लंबाई और 2 cm चोड़ाई वाला एक आयत J-K-L-M बनाईए क्या बता सकते हैं इस आयत का परिमाप क्या होगा सूचिए सूचिए यहां भी आयत का परिमाप उसकी सभी भुजाओं की लंबाईयों का योग होगा लेकिन आयत की सम्मुख भुजाएं यानि opposite sides बराबर होती है जैसे यहां J-K-L-M और K-L-M-J है इसलिए हम कह सकते हैं कि आयत का परिमाप बराबर दो गुणा J-K-Dhann-K-L यदि हम भुजा J-K को आयत की लंबाई और भुजा-K-L को आयत की चोड़ाई कहे तो आयत का परिमाप बराबर दो गुणा लंबाई-धन चोड़ाई लिखा जा सकता है यदि आपको किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई पता हो तो इस सूत्र की प्रयोक से आप उस आयत का परिमाप ग्याद कर सकते हैं जैसे यहां आयत JKLM का परिमाप होगा दो गुणा कोश्ठक में 2 cm धन 3 cm बराबर दो गुणा 5 cm बराबर 10 cm अब जड़ा सोचिए अगर हम वर्ग PQRS और आयत JKLM को कागस से काट कर इस प्रकार सनलगन यानि एजिसंट रखते हैं तो बनने वाली नई आकरिती PQRKLM का परिमाप क्या होगा? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं सबसे पहले यहां बिंदू S और बिंदू J एक दूसरे पर आ रहे हैं इसलिए हम इन में से सिर्फ एक नाम रखेंगे जैसे यहां हम इस बिंदू को बिंदू S कहेंगे यहां हमें दोनों आकरितियों को साथ रख कर एक नई आकरिती PQRKLM प्राप्त हुई है इसका परिमाप इसकी परिसीमा की लंबाई होगी जिसे ग्यात करने के लिए हमें इसके सभी भुजाओं की लंबाईयों का योग करना होगा यहां PQ बराबर QR बराबर वर्ग PQRS की भुजा बराबर 5 सेंटिमिटर है क्या आप पता सकते हैं कि हम भुजा RK की लंबाई कैसे ग्यात कर सकते हैं सोचिए सोचिए पिल्कुल सही RK पराबर RS रिन SK पराबर 5 सेंटिमिटर रिन 2 सेंटिमिटर बराबर 3 सेंटिमिटर KL पराबर 3 सेंटिमिटर है इसी तरह LM पराबर 2 सेंटिमिटर है इसी तरह MP बराबर MS धन SP बराबर 3 cm धन 5 cm बराबर 8 cm इस तरह से आकृती PQRKLM का परिमाप होगा PQ धन QR धन RK धन KL धन LM धन MP पराबर 26 cm जरा सोचिए क्या यहां वर्ग के परिमाप और आयत के परिमाप को जोड़ कर संपूर्ण आगरिती का परिमाप प्राप्त किया जा सकता है नहीं यदि हम इनके परिमाप का योग करेंगे तो परिणाम आता है 20 cm धन 10 cm बराबर 30 cm दोनों स्थितियों में परिमाप भिन्न है इसलिए सनलगन आकृती का परिमाप इसे बनाने वाली आकृतियों के परिमाप के योग से प्राप्त करना गलत है इसका कारण अपने अध्यापक से चर्चा करके अवश्य ग्याद करें अब आप स्वयम ग्याद कीजिए कि यदि हम आयत को इस प्रकार इस प्रकार या इस प्रकार वर्ग के सनलगन रखते तो क्या प्रत्येक स्थिती में हमें समान परिमाप प्राप्त होगा आज हमने सीखा सनलगन आकृतियों का परिमाप अगले वीडियो में देखेंगे इनसे जुड़े कुछ मजेदार उधारन तो किृतम में हमें आकृतियों कृतियों करेंगे जिये जुड़े ऑन।